kalyani. तो ये वीडियो बेसिकली AIIMS kalyani का कट ऑफ पे है जो मैं आपको बता रहा हूँ। जो जनरल के लिए कट ऑफ गया था सिक्स हंड्रेड सेवेंटी सिक्स पे क्लोज हुआ था, तो इस बार चांसेस है सिक्स एटी के करीब क्लोज होने का। और ई डब्ल्यू एस में जो आपका स्कोर था सिक्स हंड्रेड सिक्सटी थ्री पे क्लोज हुआ था, इस बार भी प्लस फाइव बढ़ सकता है, तो सिक्स हंड्रेड सिक्सटी एट पे क्लोज हो सकता है। और ओबीसी का देखो तो सिक्स हंड्रेड सिक्सटी फाइव था और इसमें भी सिक्स हंड्रेड सेवेंटी तक जा सकता है। और एससी के लिए देखें तो सिक्स हंड्रेड थर्टीन तो सिक्स ट्वेंटी तक जा सकता है मे बी। और एसटी के लिए फाइव हंड्रेड सिक्सटी वन था। और आप रैंक देख सकते हो one thousand nine hundred eighty five था जनरल के लिए, ई डब्ल्यू एस का था four thousand forty four, O B C के लिए देख सकते हो three thousand six hundred forty eight, S C के लिए देख सकते हो twenty one thousand eight hundred fifty two पे क्लोज हुआ था। एस टी का देख सकते हो fifty five thousand five hundred sixty seven पे क्लोज हुआ था आपका। तो नियर बाई पाँच नंबर का फ़र्क रहेगा और ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में भी। अब राउंड टू का कटअप देखते हैं। राउंड टू में आपका तो एस टी का था और मार्क्स इसमें इंक्रीज हो गया था, बाकी सबका सेम था, बस रैंक का डिफ-, डिफरेंस था। तो जनरल का इस बार भी सिक्स हंड्रेड सेवेंटी नाइन जा सकता है और ई डब्ल्यू एस का सिक्स हंड्रेड सिक्सटी फोर तक जा सकता है। ओ बी सी का जो था सिक्स हंड्रेड सिक्सटी फाइव था, तो इस बार मे बी चांसेस है सिक्स हंड्रेड सिक्सटी एट तक ये मिल सकता है। एस सी के लिए सिक्स हंड्रेड सेवन था राउंड टू में। एंड राउंड थ्री का देखते हैं हम। राउंड थ्री में बेसिकली एस सी और एस टी के लिए कोई सीट खाली नहीं था। तो जनरल का जो क्लोजिंग मार्क्स था राउंड थ्री में सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव था, तो समहाउ सिक्स हंड्रेड सेवेंटी सिक्स तक में भी राउंड थ्री तक जा सकता है। ई डब्ल्यू एस में सिक्स हंड्रेड सिक्सटी था और राउंड टू में भी सेम ही था। और ओ बी सी में सिक्स हंड्रेड सिक्सटी फाइव था, जो कि राउंड टू में भी आपका सेम था। सो बेसिकली AIIMS kalyani में आपको एडमिशन लेने के लिए जनरल के लिए एटलीस्ट आपको सिक्स सेवेंटी फाइव प्लस स्कोर करना ही होगा। ओबीसी के लिए सिक्स सेवेंटी प्लस करना ही होगा आपको। ई डब्ल्यू एस के लिए सिक्स सिक्सटी फाइव प्लस करना ही होगा। एससी के लिए at least six twenty plus score twenty twenty four में आएगा ही। एसटी के लिए फाइव हंड्रेड एटी के करीब स्कोर करना ही होगा।